नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं डॉक्टर दिलीप और आप सभी का jyotish के इस प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं सिंह राशि के लिए फरवरी का महीना कैसा रहेगा। सिंह राशि और सिंह लग्न दोनों की ही हम बात करेंगे। दोनों से देखना चाहिए। दोनों से देखने के लिए हमारे महर्षियों ने कहा है, चाहे वो पराशरा होरा शास्त्र हो, फल दीपिका हो, जातक पारिजात हो, जो हमारे jyotish की ऑथेंटिक किताबें हैं, बुक्स हैं, तो दोनों से ही देखना चाहिए। थोड़ा अंतर अवश्य होता है। चंद्रमा हमारे मन को दिखाते हैं, चंद्रमा मनसो जाता, हमारा मन, हमारे इमोशन, कैसा हम फील करते हैं, सुख दुख, ये सब चीज़ें, मन की स्थिति चंद्रमा से देखते हैं। लग्न हमारी बुद्धि है, लग्न हमारा विवेक है, विवेक के आधार पर वो लग्न से देखते हैं। जो अंतर होता है थोड़ा थोड़ा हम उसको क्लियर करेंगे जरूर, पर दोनों से ही देखना चाहिए, दोनों से ही देखते हैं। तो इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली। यहाँ देखिए पांच नंबर लिखा हुआ है क्योंकि आपकी सिंह राशि कालपुरुष की पांचवी राशि है, कालपुरुष की बारह राशियां हैं। तो ये जो पहला भाव है इसमें वो नंबर लिखा रहता है जो राशि है। जैसे आपकी पांचवी राशि है तो यहाँ पांच लिखा हुआ है। अगर किसी की कालपुरुष की छठी राशि हो तो यहाँ छह नंबर लिखा होगा, लेकिन भाव ये प्रथम ही होगा। कौन कौन की कौन कौन सी राशियां हैं? मेष पहली राशि है, दूसरी वृषभ, तीसरी मिथुन, चौथी कर्क, पांचवी सिंह, छठी कन्या, सातवीं तुला, आठवीं आपका वृश्चिक, नौवीं धनु, दसवीं मकर, ग्यारहवीं कुंभ और बारहवीं मीन। तो ये बारह राशियां हैं और बारह भाव हैं। ये पहला भाव है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा। और ये नंबर है ये राशि दिखाता है। जैसे कि अभी मैंने बताया दसवीं राशि कौन, मकर, तो यहाँ पर मकर राशि है। तो आप देख सकते हैं छठे भाव में मकर राशि में शुक्र, शनि, गुरु, बुध और सूर्य, इतने सारे ग्रह आपके गोचर कर रहे हैं। केतु चौथे भाव में और आठवीं राशि वृश्चिक में गोचर कर रहे हैं आपके। ये चौथा भाव हुआ ना, एक दो तीन चार। यहां पर जो आप सूर्य देख रहे हैं और शुक्र देख रहे हैं, तो सूर्य यहां पर सिर्फ आपके ग्यारह तारीख तक रहेंगे। उसके बाद सूर्य सप्तम भाव में ग्यारहवीं राशि कुंभ में चले जाएंगे। शुक्र यहां पर इक्कीस तक रहेंगे। बाईस तारीख को शुक्र अगले भाव मतलब कि सप्तम भाव में कुंभ राशि में चले जाएंगे। इसी तरह से अष्टम भाव खाली है। नवम भाव में मेष राशि में मंगल अपनी ही राशि में बैठे हुए सौभाग्य योग बना रहे हैं। दशम में राहु है और मंगल यहां भी दिखते हैं। एक्चुअली मंगल 22 तारीख तक यहीं है और बाद में यहाँ है, तो मैंने दोनों जगह दिखा दिया है। पूरे महीने लगभग तो यहाँ पर ही रहेंगे, पर 22 के बाद मंगल यहाँ आ जाएंगे और राहु के साथ अंगारक योग बनाएंगे।
तो अब हम इनके रिजल्ट के ऊपर आते हैं, क्या रिजल्ट देंगे हमारे कैरियर के लिए, जॉब के लिए, स्वास्थ्य के लिए, प्रमोशन के लिए, प्रेम के लिए, स्टडी के लिए, एजुकेशन के लिए, शिक्षा के लिए, सभी के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, अगर हम ओवरऑल देखते हैं तो सबसे पहले ध्यान जाता है इस भाव पर। सभी के लिए अगर हम देखें कि भाई छठे भाव में बहुत सारे ग्रह हैं और छठा भाव किस चीज का है। देखिए, छठा भाव परिश्रम का, मेहनत का है, संघर्ष का है, कंपटीशन का है, रोग ऋण शत्रु का भी है। मतलब रोग का मतलब बीमारी, ऋण का मतलब जो हम लोन लेते हैं। लोन लेना आजकल कोई बुरी बात नहीं रही है, लोग चाहते हैं कि हमको लोन मिल जाए। शत्रु जो हमारे एनिमी होते हैं, शत्रु होते हैं, उनका है। इसी के साथ साथ ही हमारी डेली लाइफ का भी, ये पैसे का भी घर है, अर्थ त्रिकोण है। कुंडली में दूसरा, छठा और दसवां भाव अर्थ त्रिकोण होते हैं, पैसे को दिखाते हैं। अर्थ का मतलब होता है वैल्यू, जिसकी कुछ अर्थ हो, जिसका कुछ मीनिंग हो, जिससे कोई मतलब निकले। तो उसमें इतने सारे घर भाव एक बात डेफिनेटली दिखाते हैं। एक तो मेहनत बहुत रहेगी अगले बारे महीने में और पैसे का लाभ भी होगा। मेहनत करने से लाभ होगा क्योंकि अर्थ त्रिकोण है, पैसा तो आएगा पर मेहनत भी होगी क्योंकि मेहनत वाला भाव है। ये एक मोटा मोटा निकल कर आता है। इसके अलावा शुक्र का जो गोचर है वो सप्तम भाव में आएगा आपका 22 के बाद। जब भी शुक्र सप्तम से जाते हैं तो प्रेम आदि के लिए अच्छे होते हैं, काम आदि के लिए अच्छे होते हैं, काम वासना को बढ़ाते हैं, इच्छाओं को बढ़ाते हैं और रिश्ता आना, किसी के साथ कोई संबंध बनना, रिलेशनशिप होना, उसके लिए अच्छे होते हैं। पर वहीं पर मर्यादा का ख्याल रखना होता है, यहाँ पर कभी-कभी डिसफेम आदि इस तरह की सिचुएशन रहती है। मंगल का नवम भाव में गोचर भाग्य के लिए अच्छा है क्योंकि अपनी ही राशि में है। वैसे तो मंगल का तीसरा, छठा, दसवां, ग्यारहवां इन भावों में गोचर अच्छा माना गया है, पर जब कोई ग्रह अपनी ही राशि में होता है, कुछ अपवाद होते हैं हर चीज के, तो वो वहां पर उसके अच्छे रिजल्ट जरूर देता है। तो भाग्य की दृष्टि से अच्छा है, लॉन्ग ट्रेवल से लाभ होने वाला है, दूर जाके पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट्स के लिए बढ़िया है। हायर स्टडीज का जो भाव है वो मंगल है। तो आप पीएचडी और अब्रॉड जाकर कोई बड़ी डिग्री आप करना चाहते थे तो उसके लिए बहुत बढ़िया है। दूर की यात्राओं के लिए बहुत बढ़िया है। आपके पिता जो हैं वो थोड़े से उनका प्रमोशन आदि हो सकता है। भाग्य से आपकी कोई चीज आप इंतजार कर रहे थे, जॉब लग जाए, कोई ऐसी चीज जहां भाग्य का जरूरी होता है, वो आपका वहां मंगल आपका साथ देंगे 22 तारीख तक। उसके बाद मंगल राहु का अंगारक योग अवश्य है, अंगारक योग अवश्य है, पर दसम भाव में राहु लाभ देते हैं और मंगल भी दसम भाव में बहुत सारी शक्ति देते हैं, बहुत सारी एनर्जी देते हैं, बहुत ज्यादा एक्टिवनेस देते हैं व्यक्ति को कार्य के लिए और प्रमोशन आदि के लिए अच्छे ही हैं। हाँ, ये जरूर है थोड़ा गुस्से का ख्याल रखना है। यहाँ से मंगल आपको थोड़ा सा इम्पेशेंस बना सकते हैं इस महीने में।
थोड़ा सा वाणी पर थोड़ा ध्यान देना है कि वाणी आप ऐसी कुछ बोल सकते हैं कि जिससे लोगों को बहुत पसंद ना आए, तो वाणी ऐसी बोलिए, मन का आपा खोए, आपन को शीतल करे और हो शीतल होए। वाणी वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण एक कह सकते हैं वरदान है ईश्वर का दिया हुआ। जिस तरह से आंखें वरदान है, आंखों से हम सारी दुनिया देखते हैं देखते हैं, फिर उसका ज्ञान प्राप्त करते हैं, ठीक उसी तरह से वाणी भी बहुत अच्छा वरदान है। आप किसी को बहुत प्यार से समझाते हैं, अच्छे अच्छे वर्ड बोलते हैं तो व्यक्ति को बहुत अच्छा लगता है और उसका रिजल्ट जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। आ, अगर आप किसी को नेगेटिव बातें बोलते रहें, ये प्रयोग देखा गया है, ये सिर्फ बातें नहीं है, प्रयोग किया गया है कि आदमी तो आदमी, पेड़ पौधों को ऐसा किया गया है कि उनको रखकर उनको सिर्फ गालियां देते रहे, गालियां देते रहे, बुरा कहते रहे, तो वो पेड़ पौधे सूख गए। रियल एग्जाम्पल है। और दूसरों को अच्छी बातें की, उनको कहा तो एनर्जी, एनर्जी अब ये नो मोर, ये आर्टिफिशियल, ये कोई इमेजिनेशन नहीं रही है कि जिस तरह का इन्वायरमेंट है, जैसा आप बोलते हैं बच्चों के साथ, दूसरों के साथ बोलने का, वाणी का बहुत महत्व है, इमोशन का बहुत महत्व है। तो वाणी का थोड़ा सा यहाँ पे ख्याल रखना है। कारण उसका यही है कि एक तो अंगारक योग है, ऊपर से मंगल की जो चौथी दृष्टि लग्न पर है और राहु की पांचवी दृष्टि आपके वाणी के भाव पर है। अब हम एक एक ग्रह को देख लेते हैं कि वो क्या कर रहा है। सबसे पहले आते हैं दसम भाव पर ही। राहु जिसके दस में, दुनिया उसके बस में, ऐसा बोलते हैं, कहावत है। जिसका जन्म कुंडली में राहु हो तो बहुत, मतलब एन केन प्रकार कैसे भी करके ये लोग काफी ऊपर चले जाते हैं। डिप्लोमेसी में अच्छे होते हैं, पॉलिटिक्स में अच्छे होते हैं, किसी को कहाँ कैसे कुछ कह के ऊपर निकलना है उस चीज में तेज तर्राक होते हैं। और ऐसे में वहां मंगल का भी साथ मिल जाए तो एनर्जी भी बहुत रहती है। कई बार हाइपर एनर्जी भी हो सकती है, अत्यधिक मतलब अधिकता, जिससे इसे थोड़ा कम करना, गुस्से को थोड़ा कंट्रोल रखने की जरूरत रह सकती है यहाँ पर। अन्यथा राहु दसम में बहुत बढ़िया। दसम में जो राहु है क्या करा सकते हैं, पद प्रमोशन पोस्ट ही दिला आपको सकते हैं। खर्चा काफी रहेगा, खर्चा काफी रहेगा, पर आ, एक दो तीन चार पांच ये एजुकेशन के लिए बहुत बढ़िया है। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कहीं कंपटीशन है, कुछ ऐसी जगह है जहां आपको किसी से आगे निकलना है, तो आगे निकल जाएंगे आप कैसे भी करके, मतलब राहु आपको आगे निकालने में बहुत सहायता आपकी करने वाले हैं। इसी के साथ साथ फॉरेन अगर आप जाना चाहते हैं, अब्रॉड आप जाना चाहते हैं, कहीं बाहर से कुछ आपका मन था, तो राहु आपके फेवर में है। आपका ओवरऑल दुनिया में जो एक आ, कह सकते हैं स्थान है, समाज में जो आपकी एक इमेज है उसको बढ़ाने वाले, मतलब प्रमोशन आदि हो सकता है। किसका होगा?
उसके लिए जन्म पत्रिका देखना जरूरी है। अगर वहां पर राहु की स्थिति स्ट्रांग है, राहु किसी राजयोग या धन योग में है, राहु केतु के जो डिस्पोजिटर हैं वो अच्छी अवस्था में है, और राहु की दशा महादशा अगर है और राहु दशम से जा रहे हैं तो फिर अचानक धन प्राप्ति, अचानक राहु अचानक से ही देते हैं, मतलब एकदम फर्श से अर्श पर जो ले जाने वाले हैं वो राहु हैं। पर सभी की तो राहु की महादशा नहीं होगी, पर सभी के लिए राहु का थोड़ा इफेक्ट पॉजिटिव जरूर रहेगा। इससे समय में आपको फॉरेनर से लाभ हो सकता है और एजुकेशन आदि में, कंपटीशन में, बिजनेस में भी अगर कंपटीशन कहीं है तो वहां आपका अचानक से पद प्राप्ति होने की संभावना राहु यहां से बनाते हैं। मंगल की बात करें तो मंगल नवम भाव में रहेंगे, भाग्य का योग बना रहे हैं, सौभाग्य योग बना रहे हैं फल दीपिका के अनुसार, कि जब भाग्य का स्वामी भाग्य में ही हो। इसी के साथ साथ भाग्य के जो जो घर है उस पर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो, तो शुभ ग्रहों की दृष्टि तो यहाँ नहीं है, पर 50% सौभाग्य योग यहाँ पे जरूर बना हुआ है। तो पद प्रतिष्ठा मान सम्मान की वृद्धि, भाग्य से किसी काम का बनना, दूर यात्रा का होना, हायर एजुकेशन में सफलता के लिए बहुत अच्छा है। भाग्य का भाव है तो प्रेम आदि के लिए भी अच्छा है। नवमांश जो चार्ट होता है, जिसको हम डी नाइन चार्ट बोलते हैं, जिसको हम शादी का चार्ट बोलते हैं, वास्तव में नवे भाव से ही बनता है। तो उसमें उसी का स्वामी बैठा है तो एक तरह से बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको यह भी बता दूं कि नवे भाव में अगर नवे भाव का स्वामी है तो आपको भाइयों के थ्रू, मिलिट्री पुलिस के थ्रू, स्पोर्ट्समैन जो होते हैं, कोई ऐसा शक्तिशाली व्यक्ति के थ्रू, इसके साथ साथ अग्नि अस्त्र, इससे जुड़ा हुआ आपका कोई काम है तो उन चीज़ में बड़ा लाभ यहाँ मंगल आपको कराने वाले। जमीन, रियल एस्टेट, भूमि, वाहन, वाहन नहीं, खेत, भूमि, खेत, फ्लैट, मकान, इस सब का आपको लाभ हो सकता है। वो आप खरीदना चाहते थे, वो सपना आपका पूरा हो सकता है। अगर कुंडली में मंगल की स्थिति फिलहाल अच्छी चल रही है, उनका दशा महादशा चला हुआ है, तब तब उसका रिजल्ट निकल के आएगा। याद रखिएगा कि ये करोड़ों लोगों की कुंडली के बारे में हम बात कर रहे हैं। आपके लिए क्या होगा वो आपकी जन्म कुंडली बताएगी। हम बात कर रहे हैं सिंह राशि वालों के जितने सारे हैं उनकी, उनमें से किसी का कुछ, किसी का कुछ और किसी का वो अलग अलग होगा। कारण सभी की जन्म पत्री अलग है, सभी ने एक अलग स्थान पर अलग समय पर जन्म लिया है, सभी के नक्षत्र आदि अलग हैं, तो उस वजह से। पर ओवरऑल मंगल की स्थिति यहाँ पर अच्छी है, बहुत शुभ है। ऐसे में भोलेनाथ की अगर पूजा की जाए, उनको जल रुद्राभिषेक किया जाए, उनको जल चढ़ाया जाए, तो आप इसका मंगल आपका मतलब काफी साथ देने वाले हैं 22 तारीख तक। 22 के बाद मंगल दशम में आएंगे। दशम में भी मंगल का गोचर अच्छा माना गया है। यहाँ पर भी वो आपको घर, भूमि, वाहन का लाभ करा सकते हैं, प्रमोशन आदि दिला सकते हैं। पर यहाँ पर मंगल के आते ही माता के स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि राहु की दृष्टि तो पहले से ही चतुर्थ पर है, केतु वहां पर है ही, ऊपर से मंगल की भी दृष्टि आ गई है। ऐसे में थोड़ा माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। और जब तक राहु यहाँ, मंगल यहाँ पर है, माफ कीजिएगा मंगल, तो छोटे भाई बहन जो हैं उनसे थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग यहाँ से करा सकते हैं। यहाँ बैठकर जो मंगल थे वो ट्वेल्थ खर्चा बढ़ाने वाले थे और माता के स्वास्थ्य, माता के स्वास्थ्य के लिए। और जैसे ही यहाँ पर आते हैं तो राहु और दोनों की कंजॉइंट, तब भी तो माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। मंगल की अगर हम बात करें, खुद को थोड़ा धीरज लेके चलना है, धैर्य आदि का ध्यान रखना है। जब मंगल यहाँ आते हैं तो उनकी दृष्टि पंचम पर आएगी। 22 तारीख के बाद पंचम मतलब आपकी पढ़ाई लिखाई पर जो मंगल की दृष्टि है तो ये आपको रेस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ाएगी आपकी, आपके संतान के प्रति, एजुकेशन के प्रति, और आपको हार्ड वर्क करना होगा रिजल्ट के लिए। वैसे शुभ है, अच्छा रिजल्ट है। मंगल के बाद हम आ जाते हैं गुरु पर। गुरु, शनि, बुध, सूर्य, शुक्र में से गुरु को अगर हम देखते हैं, देखिए गुरु का छठे में भाव में गोचर लग्न से अच्छा माना गया, चंद्र से बहुत खास अच्छा नहीं माना गया। पर दोनों ही केस में गुरु यहाँ पर नीच के हैं, पर अके, अगर अकेले होते तो गुरु यहाँ नीच के थे, पर शनि की वजह से उनका क्या हुआ, नीच भंग हो गया। नीच भंग हो गया, ऊपर से नीच भंग राजयोग भी बन गया। राजयोग किस लिए? क्योंकि शनि जो है केंद्र के स्वामी है, कुंभ जो है केंद्र में राशि है, और गुरु जो है त्रिकोण के स्वामी है। तो पंचमेश और सप्तमेश छठे भाव में आकर राजयोग बना रहे। अब चूंकि राजयोग बन गया तो फिर ये गुरु और शनि का जो संयुक्त जो योग बना है वो आपको फॉरेन के थ्रू लाभ करा सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के थ्रू लाभ करा सकता है, बाहर ले जा सकता है देश से, बिजनेस के लिए भी यहाँ पे अच्छा है, और कंपटीशन में आपको विजय दिलाएगा, कंपटीशन में आपको विजय दिलाएगा, शादी, प्रेम विवाह और उसके लिए भी अच्छा है। सप्तमेश और क्या बोल सकते हैं पंचमेश का एक साथ बैठना अच्छा माना जाता है, रिश्तों में सुधार लाता है, व्यक्तियों के स्त्री पुरुष के बीच में जो आकर्षण है उसको बढ़ाता है। कहीं भी पंचमेश और सप्तमेश एक साथ बैठते हैं तो प्रेम आदि के लिए अच्छा रहता है। तो यहाँ पर चूंकि राजयोग बन रहा है तो वहां गुरु उतने आपके लिए बुरे रहे नहीं, एक तरह से अच्छे ही हो गए। गुरु की दृष्टियां देखें तो दसम भाव पर गुरु की दृष्टि है, एक दो तीन चार पांच, बारहवें भाव पर गुरु की दृष्टि है और द्वितीय भाव पर दृष्टि है। दसम भाव पर जो दृष्टि है, गुरु की दृष्टि जहां भी पड़ती है उस चीज के लिए ऑस्पिशियस रहती है, उस भाव को बढ़ा देती है। तो काम को बढ़ाएगी, रेस्पॉन्सिबिलिटी को बढ़ाएगी, कार्य में थोड़ा सा चेंज ला सकते हैं, ट्रांसफर आदि हो सकता है। खर्चे को भी बढ़ाएगी, खर्चे के भाव पर है ना तो व्यय भाव है, खर्चे को बढ़ाएगी, बाहर ले जा सकती है आपको, देश से बाहर जाना, दूर जाने के बहुत ज्यादा योग बने हुए हैं, क्योंकि ये सारे के सारे ग्रह मिलकर ट्वेल्थ हाउस को देख रहे हैं, बारहवें भाव को देख रहे हैं। और बारहवां भाव किस चीज का है? बारहवां भाव है आपका विदेश का, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, अकेलेपन का, मेडिटेशन का, समाधि का, बेड प्लेजर का, सैया सुख का, इसके साथ साथ मंदिर का, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, धार्मिक जो प्लेस होते हैं उनका भी है। तो ऐसे में एडिक्शन नशे का भी है, नशे का भी है, तो बाहर जाने की संभावना है। अच्छी चीज़, योगा मेडिटेशन की तरफ झुकाव होने की संभावना है। थोड़ी सी बीच की चीज़, खर्चा बढ़ सकता है, अच्छी चीज़ों में खर्चा भी बढ़ सकता है, क्योंकि गुरु की भी दृष्टि है, बुध की है, शुक्र की है, लगभग सब शुभ ग्रह हैं, तो अच्छी चीज़ों में खर्चा हो सकता है। परिवार के साथ मिलकर कहीं घूम घूमने जाने का प्लान बन सकता है। यहाँ से थोड़ी सी बुरी चीज़ डिपेंडिंग अपॉन आपके जन्म पत्री के आधार पर नशे की तरफ, किसी एडिक्शन की तरफ व्यक्ति जा सकता है। तो अगर आप पेरेंट्स हैं तो बच्चों का ध्यान रख सकते हैं, अगर आप जानते हैं कि उनका सिंह लग्न या राशि है। अगर आप खुद हैं तो आप फिर तो आपकी जिम्मेदारी खुद की भी बनती है और बच्चों की भी बनती है। इसके साथ साथ एक और अच्छी बात है कि मेडिटेशन और योगा अगर आपका इंटरेस्ट है आपके जन्मपत्री के अकॉर्डिंग, तो उसमें सफलता के लिए अच्छा है। आपको मेडिटेशन में आप गहरा जा पाएंगे, उसमें इसकी मतलब उसमें सहायता आपके करने वाले हैं। पंचमेश और छठा मतलब गुरु और शनि जो एक साथ बैठे हैं, ये भी बहुत अच्छा योग है, ये भी बहुत अच्छा योग है। ये नॉर्मली आपको शंख योग बोलते हैं इसको, और ये आपको कंपटीशन में विजय दिलाता है, पढ़ाई लिखाई में आपको विजय दिलाता है। पढ़ाई लिखाई में मतलब आप बहुत आगे निकल सकते हैं। ऊपर से राहु भी उसमें हेल्प करे। तो स्टूडेंट्स जो देख रहे हैं, जो अभी युवक हैं, जो कहीं अभी जॉब में ढूंढ रहे हैं और कहीं कोई कंपटीशन है और वहाँ आपको कोई एग्जाम आदि देना है, तो उसके लिए बहुत बढ़िया महीना ये होने वाला है। गुरु की जो नवम दृष्टि है वो आपके धन भाव पर है, तो पैसा आने की संभावनाएं बनती हैं, पैसे के सोर्स आने की, बढ़ने की संभावनाएं बनती हैं। आपकी जो वाणी है उसमें अगर गुरु की दशा महादशा है, गुरु की स्थिति आपकी अच्छी है, तो वाणी आप वाणी से कोई लाभ हो सकता है आपको। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि दो, छः, दस तीनों के तीनों अर्थ त्रिकोण पर फोकस है। यहाँ पर बहुत सारे ग्रह हैं, यहाँ भी दो ग्रह आते हैं और इस पर भी गुरु की दृष्टि आ रही है, राहु की दृष्टि आ रही है, तो पैसे को लेकर बड़ा उतार चढ़ाव होने की संभावना है। ज्यादातर लोगों का लाभ होगा, ज्यादातर लोगों का लाभ होगा क्योंकि ग्रह नक्षत्र अच्छे हैं, पर हाँ पैसे के मामले में कुछ ना कुछ उतार चढ़ाव इस महीने में रहेंगे जरूर। तो उस मामले में कोई भी आप निर्णय लेते हैं बड़ा सोच समझ के लें, उस चीज़ को ऐसा ना लें कि मतलब हल्के में कोई भी निर्णय जो लेते हैं वो सोच समझ के लें, क्योंकि ये महीना पैसे के मामले में उतार चढ़ाव को दिखाता है, नॉर्मली अच्छे चीज़ों को इंडिकेट करता है। गुरु के बाद अगर हम शनि को आते हैं, शनि का छठे भाव में गोचर लाभ को दिखाता है, शत्रुओं के परास्त होने को दिखाता है। अगर हम एग्जैक्टली पढ़ें तो छठे भाव में शुभ फल देते हैं, सब प्रकार के सुख, शत्रुओं पर विजय दिलाते हैं। तो सुख का मतलब कुछ गाड़ी खरीदना, अच्छे कपड़े अच्छा कपड़ा, अच्छा म्यूजिक, कुछ ऐसी चीज़ें जो व्यक्ति को घर आदि खरीदने के योग बनाता है। शत्रुओं पर विजय, अगर किसी कोर्ट केस आदि आपका कोई चल रहा है तो आप उसमें जीत सकते हैं, इस तरह की यहाँ पे संभावनाएं बनती हैं। शनि की यहाँ से दृष्टि आपके अष्टम भाव, बारहवें भाव, द्वादश भाव और तृतीय भाव पर पड़ती है। तो अष्टम भाव पर जो शनि की दृष्टि है तो आपके लिए अचानक धन प्राप्ति के थोड़े से योग बना सकता है। आ, ड्राइविंग करते वक्त थोड़ा सा अपना ध्यान रखना है। इसके साथ साथ सास ससुर के साथ जो रिश्ते हैं उन उसमें थोड़ी सी खटपट हो सकती है। शनि की ट्वेल्थ भाव पर जो दृष्टि है तो खर्चा थोड़ा सा बढ़ाएगा, पर इसी के साथ साथ वही इंपोर्ट एक्सपोर्ट से आपको फायदा भी करा सकता है, बाहर की यात्राएं करा सकता है, आपको बिजनेस जो अगर आपका मल्टीनेशनल कंपनी आदि से कोई बिजनेस है तो उसमें आपको लाभ करा सकता है और कंफर्ट की जो चीज़ें होती हैं वो लाइफ में लाएगा। कुछ आनंद की जो चीज़ें होती हैं उस पर आप खर्च कर सकते हैं और उसका आप आनंद भी उठा पाएंगे। शनि की जो दसम दृष्टि आपके तृतीय भाव पर है और उस पर मंगल की भी दृष्टि रहेगी यहाँ से 22 तारीख तक, तो 22 तारीख तक थोड़ा सा अपने छोटे भाई बहन पड़ोसी से थोड़ा सा कुछ खटपट हो सकती, तो उस चीज़ का ध्यान रखें। पड़ोसी के साथ साथ यहाँ पर आपके कोवर्कर भी हैं, क्योंकि वो भी आपके पड़ोसी से रहते हैं ना, उन्हीं के साथ लगभग पूरा दिन तो उन्हीं के बीच में रहता है, तो आपके साथ से वाले, आपसे छोटे वाले जो लोग हैं उनसे थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग यहाँ पर हो सकती है, क्योंकि दो दो मलेफिक, एक तो शनि ऊपर से मंगल इस भाव को देख रहे हैं, इस वजह से 22 तारीख तक ज़्यादा ऐसा चांसेस है। इसके बाद हम आते हैं शुक्र के ऊपर। शुक्र का गोचर छठे भाव में बहुत अच्छा नहीं माना गया और शुक्र यहाँ पर आपके दशमेश भी हैं। दसम भाव जो होता है वो आपकी पद प्रतिष्ठा पोजीशन को दिखाता है। ऐसे में स्त्रियों से थोड़ा सा संभल के रहें। संभल के मतलब उनका सम्मान करें, उनकी कोई बात है तो उसको बड़े ध्यान से सुने। कोई स्त्री से सम, कोई आपकी चाहे क्लाइंट हो, आपके साथ काम करने वाली हो, किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम अगर स्त्री के साथ आपकी बनती है, चाहे आप खुद स्त्री हो, तो उसको एकदम सीरियसली लें, सॉल्व करें उसको, उसको उस उस जो झगड़ा विवाद जो भी है उसको बढ़ने बिल्कुल मत दें, उसको सॉल्व करें, क्योंकि वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। मर्यादा का थोड़ा सा ध्यान रखें। प्रेम आदि के लिए अगर आपकी शुक्र की दशा महादशा है तो बहुत बेस्ट समय नहीं है। कब तक? सिर्फ 22 तारीख तक, सिर्फ 22 तारीख तक। 22 के बाद शुक्र यहाँ पर आएंगे, सप्तम में आएंगे, तो शुक्र जैसे ही सप्तम में आते हैं तो प्रेम आदि के लिए समय बेटर है, थोड़ा सा इजहार आदि के लिए समय बेटर है। हालांकि यहाँ पर भी मर्यादा का ध्यान रखना है अगर शुक्र की दशा महादशा है तो आपकी। अगर सूर्य की बात करें, सूर्य का छठे भाव में जो गोचर है बहुत अच्छा माना गया है। रोग ऋण शत्रु पर आपकी विजय दिलाता है, हर तरह से आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, आपकी पद पोजीशन प्रतिष्ठा को बढ़ाता है, पैसे को घर में लाता है।
पर सूर्य यहाँ पर सिर्फ 11 तारीख तक है, 11 के बाद जो है सूर्य आपके सप्तम में आ जाएंगे। अगर सूर्य सप्तम में आते हैं तो क्या करते हैं? सप्तम में सूर्य, सूर्य तो है राजा। आपका जो स्पाउस है, आपकी जो पति पत्नी है, आपका जो प्रेमी प्रेमिका है, वो अपने आप को थोड़ा सा राजा महसूस करेगा, वो थोड़ा सा ऑर्डर चलाएगा आपके ऊपर, वो थोड़ा सा कहेगा कि भाई देखिए इस काम को ऐसे करना है, और वो उम्मीद करेगा कि आप उसकी बात मानें, आप उसकी बात सुनें। आप भी बात मान लीजिए, आप भी बात सुन लीजिए, अच्छी बात है। अब रिश्तों में क्या क्या छोटा क्या बड़ा, वैसे भी ये छोटी छोटी बातों में उलझ के आप अपने गोल से दूर हो जाते हैं। इन छोटी बातों में अगर आप फोकस करते हैं तो आप अपने लक्ष्य से दूर हो जाते हैं। तो वो कहते हैं, मान लीजिए उनकी बात, और रिश्ते बने रहने चाहिए, रिश्ते बहुत ज़रूरी हैं आपस में, तो आ, ये ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ना कि ये कि कौन सही हो गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वैसे ये लग्न का स्वामी है और सप्तम में जा रहा है, किसी से मुलाकात हो सकती है, किसी तेजस्वी महिला या पुरुष से मुलाकात हो सकती है, ऐसी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड आ सकता है जो आपसे बड़े स्तर का हो, बड़ी फैमिली का हो, तो वो भी चांसेस बनते हैं, क्योंकि लग्नेश सप्तम भाव में जा रहा है, वो भी सूर्य, तो सूर्य जैसा कोई आपकी ज़िंदगी में आ सकता है। अब सूर्य सूर्य तो राजा होते हैं, तो अब राजा तो रहे नहीं, कोई हाई क्वालिटी का कोई गवर्नमेंट ऑफिसर, लड़की या लड़का, या फिर जिसकी फैमिली किसी तरह से रॉयल रॉयल से कहीं रिंक रहा हो, वैसे भी आपका लग्न भी रॉयल ही है, तो उस तरह की संभावना यहाँ पे बिल्कुल बनती है। अब हमने देखिए शुक्र, सूर्य, बुध, बुध को रहा गया। बुध देखिए, बुध आपके लाभ के स्वामी हैं और धन के स्वामी हैं, छठे भाव में जा रहे हैं। दोनों ही चीजों को बहुत बेस्ट नहीं माना गया है। लाभ का स्वामी छठे में जाए या धन का स्वामी छठे में जाए, पर खुद बुध का जो गोचर है वो विजय दिलाता है। तो अब क्या इसको कैसे इंटरप्रिटेट करेंगे? इंटरप्रिटेट ऐसे करेंगे, अगर आपकी कहीं पर आप कंपटीशन आदि में है तो आप जीत जाएंगे, अगर आपकी कोई कोर्ट केस आदि चल रहा है तो आपकी विजय होगी, अगर आप कहीं से लोन आदि देना लेना चाहते हैं तो आप उसमें जीत जाएंगे। पर अगर आप कहीं ने इन्वेस्ट किया आपने ऐसे में और थोड़ा सा गलती की तो पैसा प्रॉब्लम में फंस सकता है। सोच समझ के करना है, कम्युनिकेशन का विशेष ध्यान रखना है, डॉक्यूमेंट आदि को एकदम परफेक्ट रखना है कि उसमें कोई गलती ना हो। वैसे भी बुध जो है एक तो वक्री रहेंगे यहाँ पर 22 तारीख तक, ऊपर से वो आपके दोनों के दोनों पैसों के मामले को दिखा रहे हैं, तो पैसे के मामले में रिस्क नहीं लेना इस महीने, पैसे के मामले में रिस्क नहीं लेना है। भले ही आप राहु और मंगल की वजह से कितनी ही एनर्जी फील कर रहे हो, भले ही आप सूर्य की वजह से आपके अंदर बहुत ज़्यादा जोश हो, तो ऐसे में जोश में होश नहीं खो देना इस महीने, इस बात को ध्यान रखना है। तो अगर ऐसा आप ध्यान रखेंगे, इन बातों को फॉलो करेंगे तो ज़रूर आपको 100% लाभ होगा और ये महीना आपके लिए बहुत सारी अच्छी अच्छी समाचार लेकर आएगा। तो इसी के साथ हम ये जो फरवरी का राशिफल है सिंह राशि लग्न के लिए समाप्त करते हैं और इसके साथ साथ इससे भी महत्वपूर्ण जो पार्ट है वो है हमारे त्योहारों का, उसकी तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि त्यौहार हमारे भारतीय संस्कृति की जड़ हैं। वो हमारी किसी कहानी से निक, जो निकले हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे पुराण उपनिषद की तरफ जाती है और वो हमारा एक कल्चर है, वो हमारी एक कह सकते हैं हमको डिनोट करता है, वो हमें दिखाता है, वो हमारी एक पहचान है। तो 16 तारीख की बसंत पंचमी है। आप सभी को बसंत पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता सरस्वती आपके जीवन में बहुत सारी अच्छी अच्छी ब्लेसिंग लेकर आए, ज्ञान दे, ज्ञान दे आपको। और ज्ञान लक्ष्मी का ही एक रूप है। माता लक्ष्मी, माता गौरी और माता सरस्वती वो एक ही हैं, बस उनको डिफाइन करने के लिए कि ईश्वर के तमाम हजारों लाखों करोड़ों गुण हैं, तो उनको एक अलग अलग पर्सोनिफिकेशन दिया गया है कि उसके इतने सारे, अगर हम सिर्फ कह दें एक है तो वो बात समझ में नहीं आती, तो उसको थोड़ा सा विस्तार, उसको और खूबसूरती के लिए उसको अलग अलग हम बांटा गया है, बताया गया है, समझाया गया है। अगर आप हमारे ऋषि महर्षियों की वेद पुराण में अगर आप पढ़ते हैं तो आप समझ जाएंगे कि उन्होंने जो बातें जो मेडिटेशन में लिखी हैं वो अच्छे से अच्छे कवि को माफ़ कर दें। और ये ऐसी बातें नहीं हैं कि कोई भी लिख देगा कि बस ऐसे ही बना दिया, इनका बहुत ज़्यादा गहरा मतलब होता है। तो माता सरस्वती की पूजा कीजिए। इसी के साथ साथ रति और कामदेव जी की पूजा भी होती है, क्योंकि अब रति और कामदेव बेसिकली खूबसूरती को दिखाते हैं, सुंदरता को दिखाते हैं। तो बसंत पंचमी के बाद से फूल खिलेंगे, सरसों लहराएगी, तो उसलिए उनकी पूजा की जाती है। 27 तारीख की पूर्णिमा है, 7 तारीख की शतिला एकादशी है, जो दान से जुड़ी हुई है, जो गिविंग दिखाती है, जो बताती है हमको देना चाहिए, देने पे ध्यान दो, आएगा तो है ही, क्योंकि कर्म एक चक्र है, एक चक्र है। अगर आप एक चक्र की व्यवस्था देखें तो गोल होता है, मतलब अगर आप इस तरफ जाएं या इस तरफ जाएं, आप ऐसे कर्म करें या वैसे कर्म करें, वो आपके पास ही पहुंच जाएगा। तो अगर आप देंगे तो वो भी आपके पास पहुंच जाएगा, अगर आप लेंगे तो वो भी आपके पास पहुंच जाएगा। तो देने पे फोकस करना है लाइफ में, कितना आप दे सकते हैं लोगों को, कितना आप अपनों के लिए, बाहर वालों के लिए कर सकते हैं, जितना आप करेंगे वो उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ये मेन चीज़ है जो शिक्षा आपको इस कहानी से मिलेगी। इसी के साथ साथ मन, वचन, क्रम, कर्म से, शुद्ध मन से अगर आप एकादशी का व्रत रखते हैं तो आपको पुण्य भी प्राप्त होगा। इसके साथ साथ 23 तारीख की जया एकादशी है, जो आपको कर्तव्य परायणता का, अपने कार्य में तन मन धन से करने का एक तरह की शिक्षा देती है कि आप जब भी कोई काम करें उसमें पूरे हंड्रेड परसेंट इन्वॉल्वमेंट के साथ करें तो उसका रिजल्ट अच्छा होता है। अगर नहीं करते तो फिर प्रॉब्लम में आप फंस सकते हैं। ये इस चीज़ को बताती है, मेनली जो कहानी बताती है, कहानी आप पढ़िएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। इसके बाद आपका नौ और चौबीस तारीख का प्रदोष व्रत है, दस तारीख का शिवरात्रि है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, आनंद स्वरूपा शिवोहम शिवोहम। ऐसे शिव शंकर जो आनंद स्वरूप हैं, जो ज्ञान स्वरूप हैं, हम उनको प्रणाम करते हैं। इसी के बाद ग्यारह तारीख की अमावस्या और बारह तारीख की संक्रांति है। संक्रांति का जो त्यौहार है वो कह सकते हैं कि आध्यात्मिकता से जुड़ा हुआ है। अमावस्या और संक्रांति दोनों को ही दान का विशेष महत्व है। अमावस्या का महत्व पितृश्राप आदि से भी है। चंद्र का अगर किसी का प्रॉब्लम में हो या फिर पितृश्राप आदि ऐसा कुछ बनता हो तो अमावस्या का विशेष महत्व है। संक्रांति मेनली आपका आध्यात्मिकता से इसका बहुत महत्व है। तो इसी के साथ हम ये वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना लिंक दिया है, फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का। प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है। अब मैं यूट्यूब के साथ साथ फेसबुक पर भी ये जो वीडियो है उनको डाउनलोड करता करूँगा या कर रहा हूँ, तो प्लीज़ वहाँ पर भी आप अपना सहयोग दें। अगर आप वहाँ पर इस वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, फॉलो करें। और मिलेंगे इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।